राजधानी के साथ वाले क्षेत्र धामी में दीपावली के दूसरे दिन युवाओं ने एक दूसरे पर जमकर पत्थर बरसाए। करीब 25 मिनट तक दोनों तरफ से पत्थरों की बौछार होती रही। दरअसल कई सदियों से इस क्षेत्र में ऐतिहासिक पत्थर मेले का आयोजन हो रहा है, जिसमें दो टोलियां एक दूसरे पर पत्थर बरसाते हैं। इस दिवाली के एक दिन बाद भी यह आयोजन हुआ। दोपहर को राज दरबार में नरसिंह भगवान मंदिर तथा देव कुगर्ण की पूजा अर्चना कर राज दरबार से राजवंश के उत्तराधिकारी कंवर जगदीप सिंह की अगुवाई में मेला स्थल तक शोभा यात्रा निकाली गई। काली माता मंदिर में पूजा अर्चना की गई। इसके बाद राजवंश घमेड़ की ओर से पत्थर फेंककर ऐतिहासिक पत्थर मेले धामी की शुरुआत हुई।
जितनी भी धामी की प्रजा है ये इसकी खुशहाली के लिए, इसके और कोई प्रकोप ना आए यहाँ पे और जनता खुशहाल रहे, इसलिए मनाया जाता था। तो बाद में ऐसा हुआ कि जब एक राजा का देहांत हुआ यहाँ पे धामी क्षेत्र के, धामी रियासत के राजा का, तो रानी ने सती होने से पहले वहाँ पे ये मान्यता रखी कि भाई ये जो जितने भी हमारे खुंद थे, ये खुंद बनाए गए जो धामी क्षेत्र के लोग थे, जिसमें जठौती थे, धगोई थे, राज परिवार के लोग थे और तुनड़ू थे, कटेड़ू थे, तो इनका एक खुंद बनाया गया। तो इसमें ब्राह्मण नहीं लिए गए क्योंकि ब्राह्मण पूजनीय माने जाते थे, तो ब्राह्मण को नहीं इसमें इंक्लूड किया। बाकी लोग आपस में एक प्रथा बनाई गई कि एक दूसरे को काफ़ी दूरी से पत्थर मारेंगे, और क्योंकि यहाँ पे मानव का ही रक्त लगता था, तो अभी भी अब जब ये बंद की मानव बलि, तो इस तरह से जब यहाँ पे चोट लगती है, किसी को लगता है हल्की फुल्की, तो वहाँ पे भद्रकाली को इसका रक्त लगाया जाता है।
तो इस बड़ा हादसा हो।
शुरुआत तो यहाँ से नरसिंह का जो मंदिर है हमारे धामी दरबार में, इसमें राजपुरोहित पहले पूजा करता है और आशीर्वाद लेता है नरसिंह का कि ये भगवान जी का जो हमारे विष्णु के अवतार हैं, तो उनके आशीर्वाद से फिर हम आगे एक प्रोसेशन जाता है यहाँ से, और प्रोसेशन जाके वहाँ पे जो मैंने आपको बताया, ये फिर खुंद आपस में एक दूसरे के साथ ये पत्थर का खेल खेलते हैं और खेल की भावना से खेलते हैं। तो उसके बाद वहाँ पे जब ये परंपरा पूरी पूर्ण होती है, उसके बाद मेले में सब लोग अपने अपने मेले में चले जाते हैं।
शुरुआत
तो धामी से राज परिवार के लोग को पहला पत्थर मारने का जो मान्यता है राज परिवार के लोग ही करते हैं।
क्या बाहरी लोग भी इसमें कोई हिस्सा लेते हैं?
नहीं, इसमें हमने क्लियर बताया हुआ कि जो हमारा जो खुंद है, हमारे जो मैंने आपको खुंद बताया, कटेड़ू, तुनड़ू, धगोई, जठौती और ये राज परिवार के लोग, सिर्फ यही लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। पर अब देश प्रदेश से और बाहर के देशों से भी लोग आने लगे हैं और इसको इसमें शामिल होते हैं, पर किसी को यहाँ पे अलाउड नहीं है कि भी ये लोग हैं, सिर्फ यही खुंद है जिनका ये खेल माना जाता है और जिनकी परंपरा से जुड़े हुए हैं।
क्या इसमें?
नहीं, इसमें सिर्फ मर्द ही भाग लेते हैं, महिलाएं इसमें सिर्फ दर्शक के तौर पर आती हैं।